हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? आज मैं आपके साथ इस छोटी छोटी बुनाई का देखिए कितना सुंदर, कितना प्यारा डिज़ाइन है। बनाने में भी ये बहुत ज़्यादा आसान है, सिर्फ चार चार सिलाइयों का ये डिज़ाइन है। इस डिज़ाइन की वीडियो मैं आपके साथ शेयर करूंगी। इस डिज़ाइन को आप किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं, जैसे हमने लेडीज़ के जैकेट में डाला है, आप फुल cardigan में, जेंट्स के फुल cardigan में, हाफ में, जैकेट में, बेबी सेट वगैरह में, कैप में, किसी भी प्रोजेक्ट में, ग्लव्स वगैरह बना रहे हो उसमें भी सिर्फ चार चार सिलाइयों का डिज़ाइन है, जिसमें एक सिलाई तो सीधी उल्टी डलेगी, एक सिलाई में सिर्फ ये हमारा डिज़ाइन डलेगा। इसके लिए जो हमें फंदे चाहिए वो सिक्स के मल्टीपल से, जैसे छः फंदे, छः फंदे, छः फंदे, छः फंदे ऐसे करते हुए जाना है। लास्ट में आपने तीन फंदे एक्स्ट्रा डाल लेने हैं, एक तो एक ये सीधा फंदा लास्ट में और एक एक फंदा दोनों तरफ से एस स्टिच का, ये डिज़ाइन अच्छे से आपका सेट हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं इसे बनाना। इसे बनाने के लिए यहाँ पर सिलाई में मैंने फंदे ले लिए हैं, ट्वेंटी वन फंदे लिए हैं यहाँ पर मैंने सिलाई में। सिक्स के मल्टीपल से एटीन फंदे और तीन फंदे हमारे एक्स्ट्रा। तो जो इस डिज़ाइन की फर्स्ट रो हमने बनानी है, तो पहला तो एस स्टिच का फंदा है, ठीक है, एस स्टिच के फंदे को ऐसे ही उतार देंगे। उसके बाद हम एक फंदा सीधा बना लेंगे, ठीक है। फिर धागा अपनी तरफ करते हुए एक फंदा ये, एक फंदा ये, उल्टा बनाते हुए दो का एक कर देंगे इस तरह से। दो का एक करने के बाद अब इस एक फंदे को <clears throat> सॉरी पहले हम उल्टा बना लेंगे। उल्टा बनाने के बाद अब क्या करेंगे, धागा दूसरी तरफ करेंगे, इस फंदे को हम सीधा बनाएंगे। फिर धागा अपनी तरफ करते हुए इस फंदे को हम उल्टा बना लेंगे। इस एक फंदे के हमने तीन फंदे बना लिए। अब क्या करेंगे, एक फंदा ये, एक फंदा ये, दो का एक करेंगे। अब ये छह फंदों का जैसे डिजाइन है मैंने आपको बताया, इन्हीं छह फंदों को पूरी सिलाई में हमने बार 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 रिपीट करते जाना है। ये एस स्टिच का फंदा बनाया, उसके बाद एक फंदा सीधा बनाएंगे, उल्टा बनाते हुए ये दो का एक करेंगे। फिर इस एक फंदे से तीन फंदे हमने बनाने हैं। पहले तो इस फंदे को हमने उल्टा बनाया, फिर सीधा, फिर उल्टा, फिर फिर से यहाँ पर दो का एक किया। अब दोबारा से इसी डिजाइन को रिपीट करेंगे। धागा दूसरी तरफ करते हुए एक फंदा सीधा बनाएंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा ये, एक ये, दो का एक कर देंगे। दो का एक करने के बाद इस एक फंदे के हमने तीन फंदे बनाने हैं। ये एक फंदा उल्टा बनाएंगे, धागा दूसरी तरफ, फिर इस फंदे को हम सीधा बना लेंगे। फिर धागा अपनी तरफ करते हुए इस फंदे को हम उल्टा बनाएंगे, ठीक है। फिर यहाँ पर दो फंदों को एक साथ दो का एक कर देंगे।
ये दो बार हो गया हमारा डिजाइन। धागा दूसरी तरफ करेंगे, एक फंदा ये सीधा बनाएंगे, धागा अपनी तरफ, इन दो फंदों को इस तरह से दो का एक कर देंगे। दो का एक करने के बाद इस एक फंदे को पहले हम उल्टा बनाएंगे, फिर धागा दूसरी तरफ करते हुए इसे सीधा बना देंगे, फिर धागा अपनी तरफ करते हुए इसे उल्टा बनाएंगे, फिर यहाँ पर दो का एक करेंगे। जितने फंदे हमारे दो का एक करने के बाद कम हो रहे हैं, जैसे यहाँ पर एक फंदा कम हुआ, यहाँ पर एक फंदा कम हुआ, ये दो फंदे कम हो गए। ये एक से हमने तीन फंदे बनाए तो हमारे दो फंदे बढ़ गए। ये फंदे हमारे बिल्कुल बराबर इक्वल ही रहेंगे, ना हमारे इस डिजाइन में फंदे बढ़ेंगे ना ही कम होंगे। अब क्या करना है, धागा दूसरी तरफ करते हुए हमने इस फंदे को सीधा बना लेना है और ये एस स्टिच का फंदा भी सीधा। ऐसे करते हुए डिजाइन की पूरी फर्स्ट रो हम बनाकर कंप्लीट कर लेंगे। अब रो सेकंड हमारी उल्टी तरफ से इस फर्स्ट फंदे को उतारिए और ये पूरी रो हमने इसी तरह से उल्टी उल्टी बना लेनी है। जो हमने ये एक से तीन फंदे बनाए थे ना, वो भी एक एक करते हुए हमने ऐसे ही उल्टे बना लेने हैं। ये देखिए, ये पहले ये वाला फंदा, फिर ये वाला, ये वाला। ध्यान से आपने तीनों फंदों को बना लेना है। अगर दो का एक हो गया आपका तो क्या होगा, फंदा कम हो जाएगा, फिर डिजाइन हमारा गड़बड़ा जाएगा। तो इसीलिए इस तरह से करते हुए हमने अपना उल्टी सिलाई को बनाकर कंप्लीट कर लेना है। तो ये डिजाइन की हमारी सेकंड रो बनकर कंप्लीट होती है। अब थर्ड रो हमने बनानी है डिजाइन की। थर्ड रो सीधी तरफ से जो पूरी सीधी आएगी, इस फर्स्ट फंदे को हमने उतार देना है और इस पूरी सिलाई को इसी तरह से हमने सीधा सीधा बना लेना है। देखिए, डिजाइन की तीन सिलाइयाँ बनकर कंप्लीट हो गई। अब चौथी सिलाई हमारी उल्टी तरफ से, जिसे हमने पूरा उल्टा बना लेना है। इस फर्स्ट फंदे को उतारिए, इस पूरी रो को हम इसी तरह से उल्टा उल्टा बना लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, ये चार सिलाइयों का ही हमारा डिजाइन है। इन्हीं चार सिलाइयों को आपने बार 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 रिपीट करते जाना है। तो इस तरह से ये ब्यूटीफुल डिजाइन आपका बनकर रेडी हो जाएगा। इस तरह से बहुत सुंदर, बहुत प्यारा डिजाइन है, बना हुआ भी कितना सुंदर लग रहा है। इसे मन चाहे किसी भी प्रोजेक्ट में आप बना सकते हैं। अगर वीडियो में कोई भी कंफ्यूजन हो, वैसे तो बहुत इजी पैटर्न है, आप आराम से बना लोगे। तो वीडियो को दोबारा से स्टार्ट कर कर भी आप देख सकते हैं। तो अगर आज की वीडियो आपको पसंद आई हो, मेरा बताने का तरीका अच्छा लगा हो, तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना है आपने। वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मैं फिर मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, have a nice day.